बसंतराय के कैथपुरा में एक महिला को 26 मार्च को डायल बोलकर सरेआम पीट दिया जाता है। बचाने गए बेटे और पति का हाथ तोड़ दिया जाता है, सर फोड़ दिया जाता है। जब परिजन मारपीट का एफआईआर लिखाने बसंतराय थाने पहुंचते हैं तो उन्हें तीन दिन तक सिर्फ बैठाया जाता है, लेकिन एफआईआर नहीं लिया जाता है। आखिरकार महिला की चार तारीख यानी कि कल रविवार को सुबह चार बजे मौत हो जाती है और इस मौत का जिम्मेदार कौन होगा ये कहना मुश्किल है। लेकिन दस दिनों तक 26 तारीख से पाँच पाँच तारीख तक एफआईआर नहीं लिखा जाता है। बसंतराय थाना प्रभारी नाम है चेतन बैरागी पर पैसा लेकर आरोपियों को छोड़ने का आरोप आरोप लग रहा है। मौके पर कोई पुलिस वाला बात करने को तैयार नहीं है। हमारी टीम यानी कि Jillatop की टीम सुबह सात बजे से पुलिस वालों से बात करने की कोशिश करती रह गई, लेकिन कोई भी हमसे बात करने को तैयार नहीं था। चेतन बैरागी थाना प्रभारी के मुंह से बोली नहीं निकल रही है। पहले आप ये वीडियो देखिए।
जिनसे मारपीट हुई है
आप इंस्पेक्टर साहब से इसका प्लीज़ ले लीजिए जो भी है।
उन्हीं से ले लें।
हाँ सीनियर पदाधिकारी ऑन the spot है।
और उससे सीनियर कोई आ रहे हैं?
सीनियर पद बात करें हम इंस्पेक्टर साहब से।
तब डीएसपी एसपी ऐसे कोई आ रहे हैं?
हाँ बात की आप इंस्पेक्टर साहब से वो बता देंगे।
तो इंस्पेक्टर तब है ना सर जब केस हो जाएगा। आपने केस को शुरू से देखा है ना।
केस केस है।
आप आपके पास पहले केस आएगा, उसके बाद जब वो आप सुपरविजन में देंगे तो इंस्पेक्टर का काम आएगा ना सर।
नहीं अभी ऑन the spot जब सीनियर पदाधिकारी हैं तो वही
हाँ। हम्म उन्हीं से बात कर लें, आप नहीं बोलेंगे यही ना।
अभी अभी।
अब आप परिजनों का वो आरोप सुनिए जिसे सुनकर शायद गोड्डा पुलिस का माथा शर्म से झुक जाएगा। महागामा डीएसपी शिवशंकर तिवारी वहां पर पहुंचे और पहुंचकर पुलिस की छवि को छलनी करने वाले बसंतराय थाना प्रभारी चेतन बैरागी के करतूतों पर माफी मांगने लगे। परिजनों का पहले आप आरोप सुन लीजिए परिजनों का।
हुआ था कि डाइन कह के घटना किया है। बबलू रविदास, डबलू रविदास और नितेश रविदास, मंजू देवी, खुशबू देवी, ये सब 26 तारीख को रात बजे आठ बजे रात में हमारे घर में घुस कर और डाइन कह के मार पीट किया, जिसमें कि तीन घायल हुआ है। जब थाना प्रभारी को सूचना मिला, वो घटना स्थल पर आया, उन्होंने जांच किया, जांच करके हम लोगों को गाड़ी पर बैठा दिया और भेज दिया पतरगामा हॉस्पिटल इलाज के लिए,
काय काय के लिए भेजा पत्थरगामा?
और ये
और वो जो है सो यहीं रह गया
यहीं पर रह गया उसी के यहाँ।
किसके यहाँ?
ये बबलू और डबलू के यहाँ।
बबलू दरवाजे पर।
उसी के घर में जो है ना दो घंटा बैठा और फिर बातचीत किया कुछ पैसा लेन देन भी लिया उसके बाद तब फिर गया वो।
अच्छा, अब क्या लिया वही जाने
अब क्या लिया नहीं लिया वही जाने।
छब्बीस तारीख को लड़ाई हुआ तो केस नहीं हुआ।
कि केस
नहीं केस के लिए जो है ना सत्ताईस को हम आए हम भी जख्मी है ना तो सत्ताईस को आए सत्ताईस को थाना गए लेकिन थाना में जो है ना बैठा के रखा यानी कि सुबह यानी कि दस बजे गए ना तो दस बजे रात में हमको छोड़ा।
हम।
बोला कि जो ऐसे दूसरे दिन लेंगे उस पार्टी को भी बुलाएँगे तब लेंगे।
बारह घंटा आपको थाना में रखा गया।
हाँ इस तरह तीन दिन रखा हमको।
एक दिन का बात नहीं, तीन दिन रखा है हमको।
कि हम जो सत्ताईस तारीख को गए, हम गए हैं खुद, और हमको जो है सो दस बजे रात तक बैठाया और केस नहीं लिया। हमारा यही रिक्वेस्ट है कि हमारा उचित न्याय मिला जाए और थाना प्रभारी को सस्पेंड किया जाए।
थाना प्रभारी को सस्पेंड किया जाए।
हाँ सर
हाँ।
हाँ?
हाँ सर।
बताइए कि सत्ताईस तारीख को मौत हुआ तो उसके बाद से फिर आप लोग यहाँ पर गए थाना में।
हाँ। हाँ।
थाना में जा कर के आप लोग बोले कि केस लीजिए तो केस नहीं लिया गया।
हाँ। नहीं लिया, तीन दिन बैठे हाँ।
उसके बाद उसके बाद तीन दिन तक केस नहीं लिया गया। आज मौत हो गया। अब लिया गया क्या? अभी भी नहीं लिया गया?
अभी तक भी नहीं
नहीं अभी आ रहा है, लेकिन जो है ना बोल रहा है कि इसको जो है ना ये कीजिए, दाह संस्कार कीजिए।
दाह संस्कार।
वो भी नहीं बोल रहा है कि एफ आई आर करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, ये सब कुछ नहीं बोल रहा है।
कुछ नहीं बोला।
हाँ सिर्फ वो बोल रहा है दाह संस्कार कीजिए इसका।
यहाँ जो पुलिस वाला लोग आया है ये लोग से बात हुआ है?
हाँ बातचीत हुआ है रात में, रात भर भी वो लोग जो है ना हम लोगों को परेशान करके रखा है कि जल्दी उठाइए ले चलिए वहाँ, नहीं तो घिसते हुए ले जाएंगे ऐसे।
क्या बोला ये लोग?
इतना दिन से क्या कर रहे थे सब? पुलिस सब सूत रहा था कान में दे, तेल दे के। हम लोग का भी इंसाफ चाहिए।
हम सबको यही कहना है सर जो जैसे उसका फांसी का सजाए होना चाहिए और कुछ नहीं उम्र कैद सजाए दे दो।
पहले सत्ताईस तारीख को जो है कि मारपीट हुआ तीन
हाँ हाँ
नहीं छब्बीस को हुआ है।
दिन तक छब्बीस को तीन दिन तक केस नहीं लिया गया।
हाँ नहीं लिया गया।
हाँ।
तो ये पुलिस वाला लोग से बात नहीं बोले आप लोग कि कैसा पुलिस वाला हो तुम लोग?
हाँ अभी अभी बोले हैं अभी बोले हैं जय सर आप बोलते हो कैसे पकड़ेंगे कैसे पकड़ेंगे? आप क्या साड़ी पहन के आए हो? आप तो वर्दी पहन के आए हो आप पकड़ो। अभी बोल के गए हैं पुलिस यहाँ आया था। अभी उसका आगे हम बोले हैं तो पुलिस वाला बोला इस सबसे नहीं सकेंगे वो चला गया।
परिजनों ने कहा कि जब तक थाना प्रभारी सस्पेंड नहीं होगा, यानी कि चेतन बैरागी, तब तक उनकी मां की आत्मा को शांति नहीं मिलेगी। यह कहना था मरी हुई मीरा कुमारी की बेटी का। यही है वो थाना प्रभारी जिसे आप देख रहे हैं और इनका नाम है चेतन बैरागी, जिन्होंने अपने हरकत से, अपने कारनामों से पुलिसिया वर्दी का नाम शर्मसार कर दिया है। इनके पास हमारे किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं है। इन्होंने कहा कि जाकर इंस्पेक्टर साहब से पूछिए, वो हमसे बड़े वाले अधिकारी हैं। इनकी जुबान खत्म हो गई। सुनिए, और जब हम इंस्पेक्टर साहब के पास पहुंचे तो इंस्पेक्टर बलवीर सिंह, इन्होंने हमसे ये कहा कि
सर दो मिनट थोड़ा हमसे बात कर लीजिए।
एक मिनट डीएसपी साहब आ रहे हैं ना बन लीजिए। देखिए अच्छा बात ठीक है मेरे से बात हम तो बात तो आपसे हो गया मेरा ना बात तो हो गया।
सर थाना प्रभारी बोल रहे हैं कि आपसे बात कर लेना इंस्पेक्टर बोल रहे हैं थाना प्रभारी से बात कर लेना। तो हमको बस ऑफिशियली बयान दे दीजिए ना सर।
नहीं नहीं हम ऑफिशियली आ रहे हैं ना डीएसपी साहब बात कर हमको हमको दो मिनट।
हाँ सर एक एक हमको एक एक सिंपल से हमको बस बात बता दीजिए। सुनिए सर मेरी बात सुन लीजिए। अच्छा मैं बात बात सुन लीजिए।
देखो हम हम एक सुन लो हम ऑफिशियल अगर रिकॉग्नाइज्ड रहते हम देते।
बात
आप दो मिनट आप दो आप दो मिनट।
मेरी बात मेरी बात तो सुन लीजिए सर पहले दो लाइन मेरी बात सुन लीजिए सर। मेरा कहना ये है कि क्या नहीं हम ज़बरदस्ती नहीं कर आप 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 मना
नहीं नहीं आप आप ज़बरदस्ती नहीं कर सकते आप ज़बरदस्ती आपको
जबरदस्ती नहीं कर रहे सर।
कर दीजिए आप मना कर दीजिए आप मना आप मना कर दीजिए।
कह रहे हैं ना हम कह रहे हैं नहीं नहीं हम मना कर रहे हैं हम मना कर कर रहे हैं ना डीएसपी साहब आ रहे हैं हमने नहीं नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसा नहीं आपको नहीं।
लेकिन एक बात बताइए कि सर 26 तारीख को वहाँ पे 26 तारीख को मारपीट हुआ है वहाँ पे वो लोग सीधे थाना पे आरोप लगा रहे हैं कि थाना ऐसे वैसे किए थाना पैसा लिए केस नहीं लिया गया तीन दिन।
अच्छा ठीक है वो उसका जवाब देंगे ना उसका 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 उस पर कार्रवाई होगी जो भी है।
आप बोल रहे हैं हम बात नहीं करेंगे।
किससे? आपसे बात हुआ ना?
हम किसी से किससे?
आपसे बात हुआ था ना?
सर उस बात की क्या वैल्यू उस बात की क्या वैल्यू है?
नहीं नहीं अरे ना ऐसा ना। किसका?
उसी बात की क्या वैल्यू?
तो इसका क्या वैल्यू नहीं आप कहने से नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं।
वो आ, नहीं इसका वैल्यू है सर इसका है सर इसका है सर।
क्या ना? आ रहे ना डीएसपी साहब आ रहे हैं। डीएसपी साहब आ रहे हैं।
कहाँ कौन से डीएसपी आ रहे हैं? कौन से डीएसपी आ रहे हैं?
आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं ना डीएसपी साहब मिल लीजिएगा।
अरे ये तो बता दीजिए कौन से डीएसपी आ रहे हैं महागामा की गोड्डा।
अरे एसडीपीओ हाँ मांगा हाँ हाँ तिवारी जी आ रहे हैं आ रहे हैं।
महागामा आ रहे हैं, तिवारी सर आ रहे हैं, यहाँ पे आ रहे हैं। आप मतलब ये ये है ना कि आ रहे हैं।
एकदम एकदम बिल्कुल आ एकदम बिल्कुल आ रहे हैं मेरे अरे मेरे भाई अभी कुछ हम लोग का भी बायोलॉज है उसको आप समझिए नहीं होता हम तो आपसे बात किए।
अच्छा एक ही चीज़ बता, अरे सर एक एक चीज़ बताइए, एक चीज़, एक अरे एक एक लास्ट एक लास्ट एक
आपसे हमको तो हमको मेरे बात सुनिए ना।
सर सिर्फ इतना बता दीजिए कि 26 को, सर एक लाइन, सिर्फ एक लाइन, 26 को यहाँ पर मारपीट हुई, सुन तो लीजिए सर, 26 को मारपीट हुई, उसके बाद से ये लोग बोले कि तीन दिन तक केस नहीं लिया गया।
कहाँ पे?
बसंतराय थाना में चेतन बैरागी जो है थाना प्रभारी सर, उनके ऊपर पैसा लेने का आरोप लगा है परिवार वाले।
अच्छा उसका सुनिए ना उसका जाँच उसका जाँच चल रहा है ना भाई मेरे आप क्यों इसको इतना ये कर रहे हैं?
हम सिर्फ अपना सर, हम आपका पूरा प्लॉट पर यहाँ पर हैं।
हम कह रहे हैं हम कह रहे हैं ना मेरी बात सुना मेरे हम यहीं पर ही हैं हम यहीं पर ही हैं हम कहीं नहीं जा रहे हैं।
हाँ तो डीएसपी साहब से बात करें,
नहीं बात करेंगे ना हम लोग जब वो आ रहे हैं बढ़िया पदाधिकारी मान लीजिए हम कोई हम कोई जवाब दे दे और मेरे जवाब से वो संतुष्ट ना हो तो फिर हम लोग का हाँ देखिए ना आ जाते हैं तो फिर बात करते हैं।
मतलब डीएसपी साहब, हाँ तो डीएस मतलब आपके हिसाब से हम डीएसपी साहब से बात करें। और फिर ऐसा हो गया डीएसपी साहब बोले कि एसपी साहब से बात करो,
ना ना वो हो जाएगा हो जाएगा। देखिए वो बढ़िया है वो उनका बात हमको मानना होगा ना हमको तो मानना पड़ेगा आप
तो डीएसपी साहब बोले कि आपको बात नहीं करना है, यही ना, मतलब किसी भी तरह का बयान नहीं देना, यही ना।
किसको? ना कोई ऐसा बात नहीं हम लोग का बायोलॉज है ये बायोलॉज है कि जो भी कोई ये करना है कन्वर्सेशन अभी चेतन
अभी हम अभी हम चेतन सर के पास गए तो चेतन सर बोले कि इंस्पेक्टर साहब से पूछे, वो वरीय पदाधिकारी।
अरे भाई तो हम बढ़िया हैं तो वो मेरे पास ना भेजेगा आपको। नहीं आप करें आ रहे हैं ना आपको कोई दिक्कत?
आप बोल रहे हैं अब डीएसपी साहब के पास जाए। ठीक ठीक।
दो मिनट में हो जाएगा।
इनकी जुबान खत्म हो गई। सुनिए, और जब हम इंस्पेक्टर साहब के पास पहुँचे तो ये इंस्पेक्टर साहब हैं बलवीर सिंह, जिनसे जब हमने सवाल करना शुरू किया तो ये अपना पिंड छुड़ाते हुए नजर आए कि बड़का साहब आ रहे हैं, उन्हीं से पूछ लीजिएगा। अब और कितनी फजीहत करवाएगी पुलिस अपनी? आखिर क्यों परिजनों का एफआईआर 10 दिनों तक नहीं लिखा गया, जबकि खुद चेतन बैरागी यानी कि थाना प्रभारी मौके पर मौजूद थे। मार खाने वाले अस्पताल जा रहे थे और चेतन बैरागी दो घंटों तक आरोपियों के साथ मौकाए वारदात पर खड़े रहे, ये वहाँ के लोगों ने कहा है। आखिर क्यों इंस्पेक्टर बलवीर सिंह सवालों से बचते हुए नजर आ रहे थे? कहां सोई थी गोड्डा की पुलिस दस दिनों तक, जब एक महिला को सरेआम बेइज्जत करते हुए डायन बोलकर पीट पीट कर मार दिया गया। जी हां, डायन बोलकर पीट पीट कर सरेआम मारा गया। बेशर्मी की हद तब ज्यादा हो गई जब खुद थाना प्रभारी पर गैर जिम्मेदाराना रवैये और पैसा लेकर मामला रफा दफा करने का आरोप लगा। यह तस्वीर देखिए, जिसमें एक पुलिस वाले एक डीएसपी के पैरों के पास परिजन बैठकर इंसाफ की भीख मांग रहे हैं कि साहब हमारे जाने वाले तो चले गए, लेकिन कम से कम हमें इंसाफ दे दीजिए। मामले ने जब तूल पकड़ा तो एसपी साहब ने आनन फानन में चेतन बैरागी को सस्पेंड कर दिया। लेकिन आखिर क्यों हर बार मौत होने के बाद ही यह सिस्टम जागता है, यह जरूर सोचिएगा। आखिर क्यों हर बार किसी की मौत के बाद ही लोगों को यह समझ में आता है कि उनकी भी कुछ जिम्मेदारी होती है? आखिर 24 घंटे से ऊपर बॉडी को धूप में रखने के बाद ही क्यों सारे के सारे अधिकारियों को यह लगा कि वहां पर कैथपुरा बसंतराय जाना चाहिए? इस तरीके के कई वारदात और हुए हैं, लेकिन हर बार यही देखा जाता है कि मामला बिगड़ने के बाद ही पुलिसिया रवैया सुध लेने के लिए पहुंचती है। जब डीएसपी पहुंचे तो तीन चार घंटे की बातचीत के बाद परिजन इस बात पर अड़े रहे कि जब तक चेतन बैरागी सस्पेंड नहीं किया जाएगा तब तक वो किसी बात को नहीं मानेंगे, और अंत में चेतन बैरागी को सस्पेंड किया गया।
घटना है।
अच्छा।
बबलू रविदास, डब्लू रविदास, नितेश रविदास, मंजू देवी और खुशबू देवी, ये लोग सभी हमारे दरवाजे पर गरजते हुए लाठी डंडा के साथ घर घुसा
मेरे घर में घुसने के
हम्म हम्म।
और वहाँ घर घुस करके और डाइन कह के भी मेरे पत्नी को मारा है, जो कि सिर फोड़ दिया और मेरे लड़का को भी मारा, मेरे भाई को भी मारा।
हम्म हम्म देखेगा
और जब थाना पुलिस को सूचना मिला, वहाँ से आया, आने के बाद सर पूछा जाए कि कहाँ पर जो है रोगी को जांच किया है।
हम लोग
उसके बाद जांच करके और पतरगामा हमको भेज दिया, लेकिन हमको जो है सो खाना नहीं ले गया।
हम लोगों को जो है ना पथरगामा भेज दिया और दो घंटा इसी के घर में रहा है। खटिया बिछा के बैठा है वो सब। हाँ उसी के घर में दो घंटा बैठा है।
पूछिए ना,
चौकीदार को पूछे उसको रात भर ड्यूटी दिया है यहीं पर।
उस समय वो लोग भागा नहीं था था।
हाँ यहीं पर था। और उसी के घर में ड्यूटी भी दिया।
वो नहीं, वो वो यहीं है मौजूद, प्रभारी के सामने में है।
चौकीदार भी मौजूद है पूछे नहीं तो।
और जाने लगे हम लोगों को लाद दिया गाड़ी पर, हम देख रहे हैं
हाँ।
अरेस्टिंग होनी चाहिए थी जेल जाना चाहिए था।
क्यों ऐसा किया। अब रास्ते में भी हमको एम्बुलेंस पर सकरा करके उतार दिया, तो हम चार बच्चा को लेकर को पैदल गोड्डा गए, वहाँ से पतरगामा से वहाँ रेफर कर दिया।
रास्ते में उतार दिया उधर। पैदल गए लोग गोड्डा पथरगामा।
ये सबको गोड्डा में इलाज हुआ और उसको हम लेकर चले गए
अरे चलो ना पीछे।
हाँ बहुत था था।
भागलपुर।
लेकिन क्या सस्पेंशन से सिस्टम सुधरेगा? इस सवाल का जवाब हमारे पास तो नहीं है, लेकिन कमेंट में आप हमें जरूर बताइएगा कि क्या सस्पेंशन से ही न्याय मिल गया।